हाय फ्रेंड्स, ये एक money tree है और इस money tree में वो अट्रैक्शन की पावर्स हैं कि जो हम job में हो, कोई business हो हमारा, और उन सब में अगर कभी ब्लॉकेजेस आ रही है या फिर वैसा फ्लो नहीं है काम का जैसे हमें चाहिए। business में क्या होता है, कई बार क्लाइंट्स बहुत कम हो जाते हैं, कई बार क्या होता है कि आपका business का जो एक तरह से प्रपोजल्स आने चाहिए वो सब बहुत स्टॉप हो जाते हैं, या आपका पैसा किसी क्लाइंट के पास फंसा हुआ है वो नहीं मिल रहा है, उन सब चीज़ों के लिए। अच्छा, job में क्या होता है, job में जब हम होते हैं तो हम सब सैलरी में एक हाइक मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं, या फिर हमारी जो फिक्स सैलरी हर महीने हमें मिल रही है उसमें भी हमें तरक्की मिले, बरकत मिले। मतलब आप जितने एक्सपेंसेस कर रहे हैं वो उतना ही डबल होकर के आपको हमेशा इनकम के तौर पे मिले, राइट। इन सब के लिए ये चीज़ आप लोगों को बहुत हेल्प करेगी। बहुत बार हम लोगों ने कोई कोई उपाय किए हैं। ये एक छोटी सी एक्टिविटी है जो आप लोगों को सबको करनी है। ये money tree आप बनाएंगे, ओके। वैसे money tree के स्टैचूज़ अवेलेबल हैं, आप अगर अमेज़ॉन वगैरह पे देखेंगे तो वहाँ पे money tree के स्टैचूज़ मिल जाएंगे आपको। और I don't know posters हैं कि नहीं, बट ये तब इफ़ेक्टिव होता है जब इसमें कुछ नेचुरल चीज़ें और रियल चीज़ें यूज़ करते हैं, ठीक है। सो इसीलिए ये money tree का आ, मैं ये वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के लिए, और ये मैंने छोटा सा डीआईवाई किया है अपनी तरफ से। I am not that good in you know ये सब बनाने में, बट स्टिल मैंने कोशिश की है कि आप लोगों को थोड़ी हेल्प हो जाए। आप लोग अपनी क्रिएटिविटी, अपनी क्रिएशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं इस चीज़ के लिए, और ये चीज़ आप लोगों के लिए बहुत ही ब्लेसिंग की तरह साबित होगी। ये एक्टिविटी आप लोग सबको करनी है अपने अपने घर में। आप लिविंग एरिया में इसको नॉर्थ या ईस्ट के वॉल पे लगाएं। ध्यान रखिएगा, नॉर्थ या ईस्ट के वॉल पे आप इसको ज़रूर लगाएं। लिविंग एरिया में लगा सकते हैं, पूजा रूम में लगा सकते हैं, मेन हाउस के मेन अपने घर में कहीं पे भी आप लगा सकते हैं, लेकिन नॉर्थ या ईस्ट वॉल पे ही आप इसको पेस्ट करेंगे। अच्छा, इसमें आप जो इसके इसका जो मेन तना स्टेम है, जो पेड़ का मेन भाग होता है नीचे से, उसको हम बनाएंगे दालचीनी के स्टिक्स से। आप लोगों को दालचीनी का स्टिक यूज़ करना है, सिनेमन स्टिक, ओके। हम सब जानते हैं कि दालचीनी की जो स्टिक है या दालचीनी का अपना ही मिरेकल है मनी अट्रैक्ट करने में। दालचीनी के पाउडर को हम बहुत सारे स्पेल्स में यूज़ करते हैं, मनी अट्रैक्शन के स्पेल्स में यूज़ करते हैं, और ये काम करता है, बहुत इफ़ेक्टिवली काम करता है। इसी दालचीनी के स्टिक को आप सबके सबको बहुत ईजीली अपने स्टोर से अवेलेबल I mean मिल जाएगा ये। और इस दालचीनी के स्टिक को आप इस तरह से पेस्ट कर सकते हैं। आप अपने क्रिएशन को यूज़ करके यहाँ पे और भी कुछ अच्छा बना सकते हैं इसको, ठीक है। सो ये दालचीनी की स्टिक बेसिकली आपको यूज़ करनी है, इसके जो मेन जो तना है इसका उसमें, और फिर ऊपर जा कर के जो पूरा पेड़ आप बनाओगे जिस तरह से ये दिख रहा है, इसमें आपको सिर्फ कॉइन्स पेस्ट करने हैं।
प्लीज़ ध्यान रखिएगा, कोई भी करेंसी नोट नहीं चिपकाना है, सिर्फ कॉइन्स। आपके यहाँ के जो भी नो क, ये हैं कॉइन्स हैं, ओके, जिस भी आप देश में हैं और वहाँ का जो भी कॉइन है वो कॉइन आपको पेस्ट करना है। एक दो तीन जो भी जितने भी you know rupees का कॉइन है वो आप पेस्ट करेंगे, ठीक है। सो वो कॉइन्स आप लोगों को पेस्ट करके और ये आपको अपना money tree बना लेना है। इस money tree पे आप एक इन्फिटी इन्फिनिटी का साइन ग्रीन कलर के पेन से बनाएंगे। अगर इस पिक्चर में आप लोग देख पा रहे होंगे तो बहुत क्लियरली मैंने दिखाया हुआ है। ग्रीन कलर के स्केच पेन से एक इन्फिनिटी का साइन बनाएंगे इस तरह का। उस साइन के एक सिरे पे सबसे ऊपर आप एक तरफ थ्री, बीच में सिक्स और फिर टॉप पे नाइन, थ्री सिक्स नाइन का ये जो यूनिवर्सल नंबर है, जो सक्सेस का नंबर है, इसकी अट्रैक्शन पावर्स बहुत हाई है इस नंबर की, उसको आप लिखेंगे। उसको लिखने के बाद आप इसके अंदर अफर्मेशन लिखेंगे, ठीक है। money tree लिखा है मैंने, आप यहाँ पे I have money tree लिख सकते हैं, I have abundance, prosperity and money in my life लिख सकते हैं। जो भी आपको जिस अफर्मेशन से आप कनेक्टेड फील करना चाहते हैं वो अफर्मेशन इस इन्फिनिटी सर्कल के अंदर सेम लिखना है दोनों सर्कल में। और यस, जैसा यहाँ पे लिखा है मैंने, this money tree is mine. हम सब कहते हैं ना कि इतने पैसे क्या तुम्हारे घर में क्या पेड़ के पैसे, पेड़ पे पैसे उगते हैं, ठीक है, या हाँ, पेड़ पे पैसे लगे हैं हमारे घर में कि हम पेड़ से तोड़ के ले आए। तो हाँ, आज से हमारे घर में पेड़ है, पैसों का पेड़ है और ये पेड़ हम खुद बनाएंगे। इससे होगा क्या, जब भी हम इस चीज़ को देखेंगे, ठीक है, तो एक तो हमें वो जो एक रहती है मन में चीज़ कि हमारे घर में पेड़ है पैसों का, वो जब हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जाएगी, ये थॉट हमारे माइंड में जाता है, तो वैसा ही हम वाइब्रेट भी करते हैं एंड फिर उसी के ज़रिए हम पैसों को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करने की क्षमता रखते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, राइट। दूसरा, इसमें जो अपनी नेचुरल एनर्जी है, जब आप इस money tree को बना के नॉर्थ या ईस्ट के वॉल पे पेस्ट कर देते हैं, आप इसे किस, किसी अच्छे कैनवस पे बना लीजिए, आप इसे जैसे भी बनाना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे सिंपल सा एक डीआईवाई किया है, एक ए थ्री साइज़ का शीट लिया है एंड उसके ऊपर बना दिया है, ठीक है। सो इस तरह से करके आप अपने अपने अकॉर्डिंग कैनवस यूज़ कीजिए, जो भी यूज़ करना है, बढ़िया सा एक money tree बनाइए और इसको पेस्ट कीजिए। इसमें जो दालचीनी है उसकी अपनी अट्रैक्शन की पावर्स हैं, ठीक है, वो उसकी जो स्मेल है उससे मनी अट्रैक्ट होता है, तो वहाँ पे है। नाउ आप जब कॉइन्स यूज़ कर रहे हैं तो ये कॉइन्स में हम लक्ष्मी जी का वास मानते हैं, तो ये आपने पूरा एक पेड़ डिज़ाइन किया है।
ये पेड़ आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा मनी अट्रैक्ट करने में। कभी भी लाइफ में अगर फील होने लगे कि मनी में ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, पैसों का फ्लो कम हो गया है हमारी लाइफ में, तब आप लोग इस पेड़ को देखिए, कुछ अफर्मेशंस दीजिए। थ्री सिक्स नाइन जो लिखा है उसको देख कर के अफर्मेशन दीजिए। आप सिंपल सा अफर्मेशन इस पेड़ को देख के ये भी दे सकते हैं, three six nine bring flow of money. बहुत सिंपल सा, three six nine bring flow of money. Okay, इसके साथ साथ इस पेड़ को देखते हुए आप लोग श्रीम ब्रिजी मंत्र का चैंट करना शुरू कीजिए। श्रीम ब्रिजी मंत्र बहुत इफ़ेक्टिव है। जब हम महालक्ष्मी जी के इस मंत्र का, श्रीम ब्रिजी मंत्र का जाप करते हैं या सुनते हैं तो होता क्या है, हम हमारी लाइफ में आने वाली जो भी रुकावटें हैं पैसों के मामले में वो दूर होती हैं और हमारे ऊपर महालक्ष्मी माँ की कृपा होती है। उनकी कृपा से सारा धन धान्य आसानी से हमारी ज़िंदगी में आने लगता है। तो आप लोग श्रीम ब्रिजी मंत्र ज़रूर चैंट करें। सुबह नहा धो करके आप एक सौ आठ बार एक सौ आठ की माला से जाप कर सकते हैं, नहीं तो शाम को भी आप श्रीम ब्रिजी मंत्र का जाप करें। निरंतर करें, डेली करें। चालीस दिन आप श्रीम ब्रिजी मंत्र का जाप करके देखिए, आपको इसका अनुभव खुद फील होगा। बहुत से लोग मुझे लिखते हैं कि मैम आ, हमारा business थोड़ा स्लो हो गया है, उसके लिए कुछ बताइए, ठीक है। या फिर कुछ लोग लिखते हैं कि क्लाइंट्स नहीं हैं, कुछ आ, कुछ लोगों की और कुछ प्रॉब्लम चल रही होती है, कुछ job में हैं जहाँ पे हाइक चाहिए। तो उन सब लोगों को, सी हम लोगों को पैसा कहाँ से अर्जित होता है, या तो हमारी कोई job है या कोई business है या कोई ना कोई ऑक्यूपेशन हम सब कर रहे हैं जिससे हमारे पास पैसे आते हैं। तो माध्यम पैसों का जो है वहाँ पे ब्लॉकेजेस हटाना बहुत ज़रूरी है। पैसे ऐसे नहीं बरस जाते, कोई ना कोई काम हम कर रहे हैं उसी से आ रहा है, राइट। उसमें फ्लो के लिए। और हाँ, एक चीज़ और, बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके पैसे कहीं फंसे हुए हैं, बहुत टाइम से पैसा अटका हुआ है, उन लोगों के लिए भी, या जो बहुत ज़्यादा कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, कर्ज़ बहुत ज़्यादा चढ़ गया है और उतर ही नहीं रहा, उन कर्ज़ों के लिए भी, मतलब पैसों से रिलेटेड हर परेशानी को दूर करने के लिए ये श्रीम ब्रिजी मंत्र आप लोगों के लिए बहुत ही मिराकुलस साबित होगा। सो आप लोग श्रीम ब्रिजी मंत्र का जाप करना शुरू कीजिए और ये money tree आज ही बना के अपने अपने घरों में हर जगह लगाइए। जिनके पास बिल्कुल टाइम नहीं है ये money tree बनाने का, वो चाहें तो किसी और से बनवा सकते हैं और बनवा के फिर अपने अपने घरों में लगा सकते हैं, लेकिन प्लीज़ लगाइए। ये money tree आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा एंड इसका इफेक्ट आप खुद अपनी लाइफ में देखोगे। ओके, मनी मैटर्स में हमेशा फ्लरिश रहोगे। ये पेड़ आप लोगों को ये अनुभव दिलाएगा कि हाँ, हमारे घर में abundance है और बहुत ज़्यादा बरकत है पैसे की। जब ये थॉट हमारे माइंड में रहती है तो वैसा ही हम ट्रांसमिट भी करते हैं, वैसा ही हम वाइब्रेट भी करते हैं एंड यूनिवर्स फिर वही चीज़ हमें ब्लेस करते हैं। सो, इसी के साथ विदा लेती हूँ एंड यस, abundance प्रॉस्पेरिटी हमेशा आप लोगों के साथ रहे।
मनी का फ्लो आप लोगों की लाइफ में भरपूर रहे, खूब पैसा बरसे। ये पेड़ हमेशा आप लोगों की ज़िंदगी में खूब सारे पैसों को सीरियसली बढ़ा के दे। So that's all, thank you so much and God bless you all. धन्यवाद।